हलो फ्रेंड्स मैं कलपना कॉंसल ग्रीन होम में आपका स्वागत करती हूं आज मैं आपसे बात करूंगी कि आप अपने गैंदे के पौद में जादा से जादा फ्लावरिंग कैसे पा सकते हैं और इसको घना कैसे बना सकते हैं इसके लिए आपको गैंदे की पौद में जादा मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको बस दो-तीन चीजों को याद रखना होगा कि आप अपने पौदे इससे जादा से जादा फ्लावरिंग कैसे लें इसके लिए आपको पहले तो गैंदे का जो आपने पौदा ल जादा नहीं बस गोबर की खाद आपके पास सड़ी गली जो होती है वो आप डाल दीजिए तो यह पौधा पहुत अच्छी फ्लावरिंग करेगा और आप इसको घना बनाना चाहते हैं आप इसमें जादे से जादा फूल लेना चाहते हैं तो इसको आपको क्या करना होगा कि जब आपकी पौट छोटी हो आप देख सकते हैं जैसे यह पौट है यह देखे आप छोटी है 5-6 इंची का पौधा हो तो आप इसकी जो उपर का सिरा होता है आप इसकी यह सिरे को आप इसकी पिंचिंग कर दीजिए इस तरह से तो यह पिंचिंग करने से क्या होगा कि जाएगा जब इस तरह से यह देखिए मैंने यह जब 4-5 शी का पोध था तो मैंने इसकी पिंचिंग पर से की हुई थी तो देखिए इस तरह से कितनी सार इसमें ब्रांचिस निकल आई हैं आप देख सकते हैं यह देखिए नीचे से भी निकली हुई है यह देखिए नीचे से भी निकली हुई है और देखिए इसमें कलियां भी शुरू हो गई आना हर ब्रांच में देखिए आ अगर पिंचिंग नहीं करते हैं तो यह पौधा सिर्फ आपका आप देख सकते हैं यह पौधा इसमें जादा पौधा चाहिए और काफी फ्लावरिंग पौधी में चाहिए तो आप इसके लिए आपको इसको फुल सनलाइट और पानी और बस गोबर की खाद देनी आपको और यह ज्यादा मेहनत नहीं मांगता है पौधा यह बहुत मतलब सुन्दर भी लगता है देखने में गैंदे कई कलर के होते हैं आप अपने घर पे भी इनकी पौध बना सकते हैं मार्केट से लाने की जरूरत नहीं पड़ती है और बहुत अच्छी तरह सी चल जाते हैं और ब अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप प्लीज इनको सेर करिए कमेंट करिए और सस्क्राइब जरूर करिए तैंक यू